तो हलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं आप अच्छे होंगे और खोस होंगे फ्रेंट्स इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि यूट्यूब में डिस्क्रिप्शन क्या और कहां पर होता है फ्रेंट्स कई लोगों को यह पता नहीं होता है कि YouTube में description क्या होता है और इस तरह से वो जो है description को नहीं देख पाते हैं या उसे open नहीं कर पाते हैं तो फ्रेंट्स अगर आपको भी पता नहीं है कि YouTube में description क्या होता है तो फ्रेंट्स इस वीडियो को आप देखते रहे हैं तो फ्रेंट्स देखें माल लिजे ये एक वीडियो है और फ्रेंट्स अब मैं इस वीडियो को प्ले करता हूँ तो friends, जब आप किसी भी वीडियो को ब्ले करेंगे, उसके बाद friends, आपको यहाँ ये जो आइकन देखने को मिल रहा है, तो friends, जब आप इस पर click करेंगे, उसके बाद friends, इस वीडियो का description यहाँ पर open हो जाएगा, friends description में जो है उस वीडियो का detail यहां पर लिखा जाता है यानि कि उस वीडियो में क्या बताया गया है या फिर उस वीडियो में क्या समझाया गया है या फिर वो वीडियो किस topic का है तो friends ये सब चीजे जो है उस वीडियो के description में लिखा जाता है जिसको की कहते हैं description box तो friends description box में जितने ज़्यादा चीज लिखे होते है उतना बड़ा होता है तो friends ये होता है YouTube में description और यहाँ पर होता है ये description box वाला आइकन तो friends अब आप समझ गए होंगे कि description कहा होता है और description का मतलग क्या होता है तो friends अगर आपको यहाँ पर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और पास वाले notification बेल को जरूर दवाएए चलिए friends मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक क्यार